Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में। एंड गाइस pi network को लेके बहुत सारे लिटरली बहुत सारी खुशखबरी और बहुत सारे एक्साइटिंग अपडेट्स आ चुके हैं आप सभी के लिए, जो आज हम इस वाली वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों ELON MUSK ने एज अ pi network को सपोर्ट करते हुए दिखाया है। हाँ गाइज आप सभी ने सही सुना, ELON MUSK ने एज अ pi network को सपोर्ट करते हुए दिखाया। आज की वीडियो के अंदर आपको प्रॉपर प्रूफ दिखाने वाले हैं और pi network की जो ट्रांजैक्शन है 20 लाख से ऊपर जा चुकी है, जो कि एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। और उसी के साथ साथ pi network का जो बार्टर सिस्टम है, pi network का जो प्रमोशन है पूरे वर्ल्ड में बहुत ही तेजी से हो रहा है, इंडिया के अंदर, आउटसाइड इंडिया के अंदर, हर एक कंट्रीज के अंदर। और उसके साथ केवाईसी को लेके, माइनर अकाउंट्स को लेके बहुत इंफॉर्मेटिव अपडेट्स आ चुके हैं आप सभी के लिए। और मैनेंट लॉन्च कब होगा इस चीज़ को लेके भी अपडेट आ चुका है और प्राइस को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, उस चीज़ को लेके भी अपडेट आ चुका है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है आप सभी के लिए, क्योंकि आज के वीडियो के अंदर बहुत सारे अपडेट्स हैं जो कि हाईलाइट्स के अंदर कवर नहीं किए जा सकते, जो आपको वीडियो के बीच में या एंडिंग में देखने को मिलेगा। सो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं फर्स्ट अपडेट की तरफ। जो यहाँ पे पहला अपडेट है as a Q and A session को लेके है, जो कि हैकटन के अंदर जितने लोग भी पार्टिसिपेट करेंगे वो आज के दिन इसको एंजॉय कर पाएंगे, जहां पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के अंदर as a questioning and answering देखने को मिलेगी, जो कि 15 फरवरी मतलब आज के दिन होने वाला है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, जो कि इंडोनेशिया से आ चुका है। pi network धीरे धीरे इसकी जो कम्युनिटी है डे बाय डे बढ़ती ही जा रही है, इसके पायनियर्स भी बढ़ते जा रहे हैं और इसके एप्लीकेशन के यूजर्स भी है डे बाय डे इंक्रीज होते जा रहे हैं। इस वाली फुटेज के अंदर आप ध्यान से देख सकते हो इस तरीके से सभी पायनियर्स इस इवेंट को एंजॉय कर रहे हैं और ऐसे इवेंट डे बाय डे अभी के टाइम में पूरे वर्ल्ड में एज अ पूरे ग्लोबल में होते ही जा रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में, जो कि pi network कोलैबोरेशंस की बात कर रहे हैं। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो pi न्यूज़ है और pi ब्रिजेस है, इन दोनों का कोलैबोरेशन है, जो कि सीईओ मिलके एज अ कम्युनिकेशन करेंगे, जो कि बहुत ही बेहतरीन चीज़ें आप सभी को देखने को मिलने वाली है। और ये 18 फरवरी को होने वाला है 3 बजे के आसपास। और ये जो मीटिंग या जो इवेंट होने वाला है ये प्रॉपर इंग्लिश में होने वाला है, तो सिंपली आप इसको जाके ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप ये ज्वाइन नहीं भी कर पाते तो आप सभी को नेक्स्ट वाली वीडियोस के अंदर आप सभी को हमारे चैनल पे इसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। जो भी pi network के साथ एज अ मीटिंग्स होती है, इवेंट्स होते हैं, सारी चीज़ें हमारे चैनल पे अपलोड होती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इससे क्या होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब हम चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे अपडेट आ चुका है, attention pioneers, Pi core team has updated Pi browser to वर्जन 1.7.0। अभी के टाइम में जो पाई ब्राउज़र था इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही थी पेमेंट को लेके, बिल्कुल ही काम करना बंद कर चुका था। बट यहाँ पे पाई ब्राउज़र को एक नया अपडेट मिला है जो कि 1.7.0 का वर्जन है, जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। और अभी के टाइम में आप जाके सिंपली इसको देख सकते हो, पहले ये स्लो काम कर रहा था, अब धीरे-धीरे करके इसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल चुकी है। और चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप देखो इस वाली वीडियो फुटेज के अंदर यहाँ पे किस तरीके से एज अ सभी पाइनियर्स की जो ट्रांजैक्शंस है डे बाय डे मोबाइल के अंदर बढ़ती जा रही है, जो कि 20 लाख से ऊपर ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर चुके हैं। दोस्तों हम चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जो कि pi network की लिस्टिंग को लेके, ट्रांजैक्शंस को लेके और इसके अलग-अलग जगहों पे एज अ प्राइजेस को लेके बात की जा रही है। यहाँ पे सबसे पहले आप सभी के लिए रिमाइंडर आ चुका है जो कि pi network ने ऑफिशियली यहाँ पे दिया है। पहले मैं ओपन करके आपको दिखा दूं, वेरीफाइड अकाउंट है, 2.3 मिलियन के आसपास यहाँ पे फॉलोअर्स हैं। और यहाँ पे प्रॉपर नोटिस आ चुका है जहाँ पे बताया जा रहा है अभी के टाइम में जिस भी एज अ प्लेटफॉर्म्स पे, क्रिप्टो प्लेटफॉर्म्स पे आप सभी देखते हो pi network को, वो प्रॉपरली फेक है। वहां पे जाके आपको कोई भी एज अ ट्रेडिंग को स्टार्ट नहीं करना, कोई भी जगह पे जाके बाइंग एंड सेलिंग को स्टार्ट नहीं करना। अगर आप ऐसा करते हो तो आप सभी एज अ बहुत सारे लॉसेस को बियर कर सकते हो और उसके साथ आप सभी के जो पाई के साथ प्रॉपर जो रिकॉर्ड्स थे, आई I mean mean, जितने भी माइन किए हुए कॉइन्स थे वो प्रॉपर फिनिश हो सकते हैं, ठीक है। और बात की जाए pi network के अभी प्राइस के बारे में, जो आप हर एक्सचेंजेस पे देखते हो वो रियल प्राइजेस नहीं है। और आज की वीडियो के अंदर ही आपको सारी चीज़ें क्लियर करेंगे और जो कि आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस अब हम बात करते हैं पाई चैन इंटरनेशनल की तरफ से अपडेट आ चुका है। यहाँ पे आप देखते हो एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि अभी के टाइम में जितने भी पाई के प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज हैं, 2 मिलियन से ज़्यादा इसकी ट्रांजैक्शन हो चुकी है इनके लिए प्लेटफॉर्म के ऊपर। और हैक्टन आते ही जैसे ही अभी की हम बात करें जिसमें कि कस्टमर सर्विस को भी ऐड ऑन किया गया है और भी अदर अदर सर्विसेज को भी आप सभी को देखने को मिलता है, इस वजह से इसकी जो ट्रांजैक्शन है डे बाय डे और भी तेज़ी से इंक्रीज होती ही जा रही है। और यहाँ पे आप सभी ध्यान से देखें तो किस तरीके से एज अ चौदह लाख अठहत्तर हजार के आसपास की ट्रांजैक्शन देखने को मिली है। और यहाँ पे आप सभी को टाइमिंग देखने को मिल रही है जो कि 9 मिनट पहले की टाइमिंग है और ये आज का ही डिटेल है। और यहाँ पे साफ-साफ बताया जा रहा है Pi Chain Malls major mainnet wallet has change to following address. अभी के टाइम में एक नई चीज़ को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है जो कि G B C R wallet है और ये पाई फंड की तरफ से है। और यहाँ पे एज अ माइग्रेट करने के बाद आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलती है। और यहाँ पे लिखा भी गया है The Pi fund from GBCR wallet has been migrated to the our wallet. This wallet will be used for receiving Pi from PCM buyers. तो यहाँ पे आप सभी को जितने भी पाई चैन मॉल के एज अ बायर्स है उनके लिए बेनिफिट्स देखने को मिलने वाले हैं। गाइस अब हम कुछ इंटरनेशनल लेवल्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से पाई के मर्चेंट्स को धीरे-धीरे बहुत तरीके से सेल आउट किया जा रहा है और यहाँ पे as a in a documentary form में भी एक्सेप्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट वाली वीडियो फुटेज के अंदर आप देख सकते हो किस तरीके से पाई के जो फूड सर्विसेज है और पाई के जो भी इवेंट्स हो रहे हैं कितने एज अ फेस्टिवल तरीके से मनाया जा रहा है। और ये सारे जो प्रूफ्स हैं आप सभी को एज अ ट्रस्ट भी देते हैं और एश्योरेंस देते हैं कि पाई का जो वैल्यूएशन है वो कितना ज़्यादा होने वाला है फ्यूचर के अंदर। एंड चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे देखो नॉर्मल जो एज अ शॉप्स है वहाँ पर भी एक्सेप्ट किया जा रहा है पाई की एज अ पेमेंट्स को। अब हम बात करते हैं अभी के टाइम में आप सभी देख पा रहे हो कि pi network का जो प्राइस कॉइन मार्ट कैप पे है इक्यावन डॉलर के आसपास शो करता है, जो कि बिल्कुल ही फेक है और ये रियल नहीं है। अब दोस्तों हम बात करते हैं pi network की केवाईसी के बारे में और यहाँ पे कुछ नए फीचर्स को ऑन किया गया है जिसके अंदर माइनर अकाउंट्स की केवाईसी को कैसे कंप्लीट किया जाएगा, नॉर्मल अकाउंट्स की केवाईसी को कैसे कंप्लीट किया जाएगा। और बहुत सारे पाइनियर्स ऐसे हैं जिनके सेवन स्टेप के अंदर प्रॉब्लम हो रही है, कोई कोई स्टेप्स तो ऐसे हैं जो पास आउट नहीं हो पा रहे और किसी किसी की seven step eight step complete होने के बाद भी as a proper KYC verification जो प्रॉपर चीज़ है वो देखने को नहीं मिल रही। तो ऐसी क्या गलतियां आप कर रहे हो और ऐसी क्या चीज़ें pi network ने अपडेट की है जो आप सभी के लिए हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों ये आज का ही अपडेट है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताई जा रही है। पहले हम बात करते हैं माइनर अकाउंट के बारे में। जो 18 साल से कम है उनके अकाउंट के लिए आप सभी को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी के टाइम में जो भी आपके किड्स होंगे उस सिचुएशन में जितने भी पाई के कॉइन्स को उन्होंने माइन किया होगा वो आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो, या दूसरा ऑप्शन ये होगा आप एज अ लिंक कर सकते हो अपने अकाउंट को उनके अकाउंट से। इससे क्या होगा कि आप सभी की जो प्रॉपर मेजॉरिटी होगी, जो आप सभी का प्रॉपर कंसर्न होगा वो आपके पेरेंट्स पे चले जाएगा। और इसी चीज़ को लेके यहाँ पे बताया है पेरेंटल कंसर्न, ठीक है। यहाँ पे आपको एक लीगली तरीके से आप अपने किड के जो भी एंगेजमेंट होगी, जो भी पाई का अकाउंट होगा, जो भी प्रॉपर केवाईसी होगी वो आपके बिहाफ पे हो जाएगी।
हम बात करते हैं नॉर्मल पाइनियर्स के बारे में, जिन पाइनियर्स की एज अ केवाईसी अप्लाई कर चुके हैं बट उनकी केवाईसी के अंदर बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आपको बेसिकली करना क्या है, सबसे पहले अगर आपने कुछ गलतियां की होंगी इस वजह से आपका जो टाइम ज़्यादा लग रहा है, आपकी जो गलतियां हो सकती हैं कि आपने अपना मोबाइल नंबर लिंक नहीं किया होगा, फेसबुक अकाउंट लिंक नहीं किया होगा, और तीसरी चीज़ ईमेल आईडी।
यहाँ पे ये तीन चीज़ें बहुत ही इसेंशियल है जो pi network ने, पाई की कोर टीम ने इस चीज़ के बारे में क्लियरेंस दिया है। और जो लोग इन चीज़ों को कम्प्लीटली करेंगे तो 18% आपकी जो केवाईसी है बहुत फास्ट हो जाएगी। अब बात करें दूसरे चीज़ की, आपकी डॉक्यूमेंट करेक्शन के बारे में। जो भी आपके रियल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी आपको उसके नेम है, वही एक्यूरेट नेम आप सभी को एज अ केवाईसी फिल करते टाइम फिल करने हैं। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको कोई कॉल करके बोलता है कि आपके अकाउंट के अंदर या आपके केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपके नेम में गलती है, आपके अकाउंट के साथ आपके एज अ डॉक्यूमेंट्स में गलती है और आपको पर्सनल कॉल आता है, तो इस सिचुएशन में आप समझ जाना वो प्रॉपर स्कैम या फ्रॉडर का कॉल है। तो उस सिचुएशन में उसको ब्लॉक कर देना, अपनी कोई भी आपको डिटेल्स वहाँ पे शेयर नहीं करनी। उस सिचुएशन में क्या हो सकता है कि आपका जो पाई का पर्सनल अकाउंट है वो भी हैक हो सकता है और जो आपका नॉर्मल बैंक अकाउंट है वो भी हैक हो सकता है, क्योंकि आजकल की सिचुएशन में एक नॉर्मल लिंक के थ्रू आपका अकाउंट भी एक्सेस किया जा सकता है। और दोस्तों अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, pi network धीरे धीरे हर एक चीज़ को इम्प्रूव कर रहा है और जो पायनियर अपने रियल ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट के साथ वेरीफाई कर रहे हैं उनका कुछ ही मिनटों के अंदर वेरीफाई हो जा रहा है। तो आप सभी अपनी डिटेल्स को ओके रखें और जो लोग एज आ कुछ गलती कर चुके हैं तो वहाँ पे अपडेट करने का या मॉडिफिकेशन करने का एज आ ऑप्शन देखने को मिलता है, बट आप उसको मॉडिफाई करोगे तो थोड़ा टाइम आपका डिले होगा। और pi network ने साफ साफ बताया है कि ऐसे सिचुएशन के अंदर जो पाई का एल्गोरिदम है इस चीज़ को समझने में थोड़ा टाइम लेता है, जिस वजह से आप सभी का जो प्रोसेस टाइम है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। बट आपको हर चीज़ को लेके टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि हर एक चीज़ डे बाय डे इम्प्रूव की जा रही है, जो कि एआई टेक्नोलॉजी के बिहाफ पे pi network अभी काम कर रहा है। टेन टू फिफ्टीन लाख के आसपास डेली पायनियर्स की केवाईसीज को इम्प्रूव किया जा रहा है और केवाईसीज को अप्लाई भी किया जा रहा है और उसके साथ जितने भी स्लॉट्स हैं, अलग-अलग टाइप्स की केवाईसी मेथड्स हैं, सभी पे एनक्लोज मैनेट के अंदर जो हैक्टन पीरियड चल रहा है इसके अंदर देखने को मिल रहा है। और 28 फरवरी से पहले आप सभी की ऑलमोस्ट सभी की केवाईसीज को कंप्लीट कर दिया जाएगा, चाहे वो माइनर हो चाहे मेजर हो। तो यहाँ पे आप सभी को कुछ ही दिनों के अंदर बहुत सारी एक्साइटिंग चीज़ें देखने को मिलेगी जैसे ही एआई सिस्टम लॉन्च हो जाएगा।
एंड गाइस अब हम बात करने जा रहे हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कि ELON MUSK की तरफ से आ चुका है। यहाँ पे लिखा है Elon Musk was truly spotted wearing Pi Network T shirt image not edited. यहाँ पे आप ध्यान से देखो, pi network की एज अ टी शर्ट को एज अ ELON MUSK ने वेयर कर रखा है और ये जो फुटेज है नॉट एडिटेड, ये कोई एडिटेड फोटो नहीं है। और यहाँ पे इसी चीज़ के बारे में प्रॉपर एक्सप्लेन किया जा रहा है। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, ELON MUSK एज अ किसी भी शेयर के ऊपर एज अ हाथ रख दे या किसी भी क्रिप्टो करेंसी के ऊपर बात कर ले तो रातों रात चाहे वो कितना भी डूबता हुआ क्रिप्टो करेंसी क्यों ना हो, रातों रात वो आसमान छू देगा उनके सिर्फ और सिर्फ एक ट्वीट से। तो ये पावर है इनकी, क्योंकि इनके जो अलग अलग अचीवमेंट्स है वो आप सभी जानते हो। यहाँ पे बताया जा रहा है this is not aggregate because this picture should be everywhere online by now. I think this is not photoshopped or kind of manipulated in any way because to its look very real. तो यहाँ पे बताया जा रहा है ये जो फुटेज है बिल्कुल भी एडिटेड नहीं है, ये रियल फुटेज है जहाँ पे एज अ कोई इवेंट के थ्रू यहाँ पे प्रॉपर इस चीज़ को सोशल मीडिया पे फैलाया जा रहा है और ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है जैसा कि यहाँ पे लिखा है। I strongly believe it's real but if you can prove that is picture is manipulated then I stand to be correct. तो यहाँ पे बोला जा रहा है अगर इस चीज़ को लेके कोई भी रॉन्ग बोलता है कि ये नहीं है तो उस चीज़ को लेके यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट प्रूफ्स को डिस्कस किया गया है। ओके, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात की गई है जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हो। और ELON MUSK अभी के टाइम में बहुत सारी चीज़ों पे सपोर्ट करते हैं, जैसे कि शिबा इनू की आप बात सुन लो और उसके साथ साथ आप देखो किसी भी क्रिप्टो करेंसी को, ब्लॉकचेन को और जो भी टेक्नोलॉजी वाली चीज़ें जो ग्रो करती है उन सभी चीज़ों को ELON MUSK सपोर्ट करते हैं। और बताया जा रहा है first ELON MUSK is planning to name his first ever manufacture mobile phone that is yet to be release by the name of Tesla model Pi. ELON MUSK चाहते हैं कि एक ऐसे स्मार्टफोन को रिलीज़ किया जाए जो कि टेस्ला के साथ हो और pi के साथ मिलके एज अ रिलीज़ हो, जो कि दोनों का कॉम्बिनेशन हो। और ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। जैसा कि आप सभी को पता है ELON MUSK as a normally बात की जाए ना आईफोन को पसंद करते हैं ना एंड्रॉयड फ़ोन को पसंद करते हैं, वो अपना एक अलग स्मार्टफोन क्रिएट करना चाहते हैं जिसका नाम टेस्ला मॉडल pi होने वाला है। I am sure you guys might already be aware of the, but in case you are not aware now you are the facts that ELON MUSK name his new phone Pi and now we are seeing him putting on 80 shirt of Pi network. तो यहाँ पे इस वाली फुटेज के बिहाफ पे आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे प्रमोशन हो रहा है और इस फोटो के अंदर मोस्टली दिखा देखने में लग रहा है कि ये रियल फुटेज है। और इससे पहले भी ELON MUSK ने pi network के बारे में कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ की है और यहाँ पे टेस्ला स्मार्टफोन के भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस भी हुए हैं जो कि pi स्मार्टफोन को लेके है और टेस्ला नेम को भी लेके है, मतलब दोनों ही मिलके कुछ स्पेशल चीज़ आप सभी को फ्यूचर में देखने को मिल सकती है। अब हम बात करते हैं लास्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में कि pi network का ओपन मेननेट आप सभी को कब तक देखने को मिलने वाला है। सो दोस्तों यहाँ पे अभी के टाइम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम केवाईसी को लेके है। जब तक केवाईसी
कंप्लीट नहीं होगी तब तक ओपन मैनेट को लॉन्च नहीं किया जा सकता। इस चीज़ को लेके साफ साफ pi network ने क्लियर कर चुका है। अब हम बात करते हैं pi network की डेट्स के बारे में। तो pi network आप सभी को मार्च के अंदर एज अ रिलीज होता हुआ देखने को मिलेगा और यहाँ पे दो डेट्स को कंफर्म किया जा रहा है, जो कि 14 मार्च होने वाली है और 28 मार्च होने वाली है, जो जो कि दोनों ही दिन बहुत स्पेशल है। 14 मार्च इसलिए स्पेशल है क्योंकि ये पाई डे होता है और इसी दिन 14 मार्च 2019 को pi network in a social media में रिलीज़ हुआ था, ऑनलाइन आया था, इसी वजह से ये एनिवर्सरी डे भी बोला जाता है, ठीक है। और एक और फैक्ट क्या आप सभी को बात बताई जाए तो pi network का जो सबसे इम्पॉर्टेंट फेज था वो फेज़ टू है, जो अभी काम कर रहा है, जो कि एनक्लोज्ड मैनेंट है, ऑनगोइंग हैक्टन है। इसके बाद आएगा फेज़ थ्री, वही होगा ओपन मैनेंट, जिस चीज़ का सभी लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। अब हम बात करें pi network के प्राइस के बारे में, तो pi network का प्राइस आप सभी को नॉर्मली 40 टू 50 डॉलर के आसपास मिनिमम देखने को मिल सकता है और मैक्सिमम की कोई गारंटी नहीं है कितना भी आगे जा सकता है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। आज की वीडियो के अंदर बहुत सारे अपडेट्स थे। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।